नमस्कार दोस्तों, nootan studies के एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम देखेंगे employee provident fund EPF की डिटेल्स के बारे में। ऐसी इन्फॉर्मेशन जो जनरली हर एक पर्सन को नहीं पता रहती है, कुछ बेसिक डिटेल्स EPF की आज इस वीडियो में हम देखेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो please like it and subscribe my channel nootan studies। तो आइए शुरू करते हैं। Employee provident fund को जानने से पहले हम ये देखेंगे provident fund क्या होता है। तो provident fund जो है बेसिकली एक सेविंग स्कीम है जो आपको रिटायरमेंट के टाइम पे एक अच्छा कॉर्पस आपके पास इकट्ठा हो जाए इसके लिए डिज़ाइन की गई है। जनरली इस provident fund को इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि जो एल्डरली पीपल हैं उनकी फाइनेंशियल सिक्योरिटी अवेलेबल रहे या उनके पास कोई फाइनेंशियल सिक्योरिटी रहे जब वो रिटायर्ड हो जाए, जो जनरली हर पर्सन के पास नहीं रहती है। तो इस वजह से गवर्नमेंट ने एक provident fund की स्कीम्स को स्टार्ट किया है। कई टाइप के प्रोविडेंट फंड्स हैं। साथ ही साथ provident fund में जो इन्वेस्टमेंट होता है वो बहुत ही लो रिस्क का कंसीडर होता है, क्योंकि इसमें जो भी आपका पैसा लगता है जनरली वो डेट में लगाया जाता है मोस्टली ज़्यादातर उसका पोर्शन, और साथ ही साथ इसमें गवर्नमेंट की बैकिंग होती है, पीछे सपोर्ट होता है, इस वजह से इसमें अच्छा इंटरेस्ट रेट भी आपको मिलता है। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो provident fund के बारे में है। कई टाइप के प्रोविडेंट फंड्स हैं, जैसे पब्लिक provident fund के बारे में आपने अच्छे से सुना होगा। आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं employee provident fund की, जो हर एक एम्प्लॉय जनरली अगर किसी ऑर्गेनाइज कंपनी में काम करता है तो उसके बेसिक सैलरी में से ऑटोमेटिकली वो कट होता होगा। तो ये EPF क्या है ये आज हम देखेंगे। तो employee provident fund जो है ये सेविंग स्कीम है जो employee provident and miscellaneous act 1952 के अकॉर्डिंग इंट्रोड्यूस की गई है। EPF को EPFO that is employee provident fund organisation जो है वो मैनेज करता है। ये एक ट्रस्ट है जो इंडियन गवर्नमेंट के अंडर जो लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्ट्री है उसके अंडर आता है। साथ ही साथ ये जो EPF है ये इसको इस तरह से क्रिएट किया गया है जिसमें एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर जो है अपना कुछ कंट्रीब्यूशन इसमें डालते हैं और वो पैसा मार्केट में, डेट में, इक्विटी में इन्वेस्ट किया जाता है और अकॉर्डिंगली उसमें एक इंटरेस्ट भी गवर्नमेंट पे करती है। तो उस वजह से एक कॉर्पस आपका इकट्ठा होता रहता है। वास्ट नंबर ऑफ पीपल, जैसे कंपनी में जितनी भी कंपनीज में लोग हैं उनको इकट्ठा करके उन हर एक एम्प्लॉय का कुछ जो भी पैसा है वो इकट्ठा होता रहता है, पूल होता रहता है इसमें, और इस ट्रस्ट के द्वारा इसको मैनेज किया जाता है। साथ ही साथ EPFO एवरी ईयर अपनी इंटरेस्ट रेट अनाउंस करता है गवर्नमेंट के रूप में, और वो interest rate for financial year 2019-20 के लिए 8.50% है। हाल फिलहाल अभी 8.5% का इसमें इंटरेस्ट मिल रहा है एनुअली। तो ये है EPF। अब हम बात करेंगे इसकी बेसिक Eligibility एंड contribution के बारे में। तो क्या एलिजिबिलिटी है? सबसे पहली बात, एज पर लॉ अगर कोई ऑर्गेनाइज कंपनी है, कोई रजिस्टर्ड कंपनी है जिसके पास में 20 एम्प्लॉयज से ज़्यादा पर्सन है तो उसको EPFO में रजिस्टर्ड होना कंपलसरी है।
अगर ईपीएफओ में रजिस्टर्ड हो जाते हैं तो एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर हर महीने 12% जो भी सैलरी है वो EPF में कंट्रीब्यूट करता रहता है। मतलब जो आपको सैलरी एम्प्लॉय को मिलती है उसमें से 12% जो है एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन कट होगा और उतना ही पोर्शन एम्प्लॉयर भी उसमें ऐड करेगा और वो EPF में ऐड होता रहेगा। लेकिन प्राइवेट सेक्टर्स में ज़्यादातर ऐसा देखा जाता है कि ये जो सैलरी है ये बेसिक प्लस डीए पे कैलकुलेट नहीं होती 12% जो कंट्रीब्यूशन है, बल्कि सिर्फ बेसिक सैलरी पे इसको कैलकुलेट किया जाता है। साथ ही साथ अगर 20 एम्प्लॉयज से कम किसी कंपनी में एम्प्लॉयज हैं और वो ईपीएफओ के साथ रजिस्टर्ड होना चाहता है तो कंट्रीब्यूशन रेट जो है ईपीएफओ ने फिक्स कर रखी है वो 12% कंट्रीब्यूशन नहीं होता है, it is fixed at 10%। मतलब एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर जो है वो 10% ही अपना कंट्रीब्यूशन EPF में देगा। उसके बाद बात करते हैं, ये तो था एम्प्लॉय की और एम्प्लॉयर का 12% या 10% कंट्रीब्यूशन, लेकिन वॉलेंट्रीली अगर एम्प्लॉय चाहे तो अपना एक्स्ट्रा पैसा भी कटवा सकता है अपनी सैलरी में से, that is known as the voluntary provident fund. मतलब जो 12%, माफ कीजिए, 12% अगर आपकी इस बेसिक सैलरी में से कट हो रहा है, उसके ऊपर भी अगर आप अपना पैसा कट करवाना चाहते हैं, सपोज 20% 30%, तो आप वो कटवा सकते हैं up to the maximum salary जो आपकी है, उसको आप बोलते हैं वॉलेंटरीली Provident Fund में इन्वेस्ट करना, और इसको सेपरेटली कैलकुलेट किया जाता है, इस पे जो भी इंटरेस्ट रेट होता है वो भी। एक और चीज, एम्प्लॉयर जो है 12% अपने रूप में जो EPF में कंट्रीब्यूट करता है, टोटल 12% जो है वो EPF में इंट्रोड्यूस नहीं होता है, कैलकुलेट नहीं होता है, बल्कि उसमें से 8.33% जो है वो आपकी pension scheme, employee pension scheme होती है, उसमें ऐड किया जाता है, और बाकी का जो बचा हुआ 3.67% है वो EPF में ऐड होता है। मतलब इफेक्टिवली देखा जाए तो आपका 12% जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन है, ऑलमोस्ट 3.5% एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है वो EPF में जाता है, और बाकी 8.33% पेंशन के रूप में आपको रिटायरमेंट के टाइम पे एज अ पेंशन हर महीने मिलता रहेगा। उसके बाद में ये जो कैलकुलेशन की हुई है एम्प्लॉयर की एम्प्लॉय की, वो मैक्सिमम बेसिक पे जो है वो 15,000 पे की हुई है। अगर एम्प्लॉयर मतलब एम्प्लॉय तो 12% सैलरी अपनी कट करवाएगा, वो कितनी भी हो सकती है, लेकिन एम्प्लॉयर का जो 12% कैलकुलेट होता है that is maximum basic pay जो है वो 15,000 पे कैलकुलेट होता है। अगर 15,000 से ऊपर किसी की बेसिक पे है तो भी एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन जो 12% है वो 15,000 पे ही कैलकुलेट होगा। तो ये कुछ एलिजिबिलिटीज और कॉन्ट्रीब्यूशंस के पॉइंट हैं। उसके बाद हम देखेंगे विड्रॉल्स के बारे में। तो विड्रॉल्स किस तरह से होता है, तो जनरली जब तक आप एम्प्लॉय रिटायर्ड नहीं होता है पर्सन 58 ईयर्स और 60 ईयर्स, तो तब तक जनरली उसको अपने EPF के अकाउंट से Withdrawal अलाउड नहीं होता है। लेकिन कुछ सर्कमस्टेंसेस में Withdrawal को अलाउ किया जाता है। वो कौन-कौन से सर्कमस्टेंसेस हैं?
सबसे पहले बात करते हैं, अगर कोई पर्सन जॉबलेस हो गया है या सेल्फ एम्प्लॉयड होना चाहता है इंडिया में, तो उसकी दो कंडीशंस हैं। उस केस में वो अपना जो भी EPF का कंट्रीब्यूशन है उसमें से पैसा निकाल सकता है। कितना निकाल सकता है? पहला महीना अगर वो जॉब के बिना रह रहा है तो अप टू जो भी उसका EPF में कंट्रीब्यूशन है उसका पचहत्तर परसेंट वो विड्रॉ कर सकता है। और साथ ही साथ अगर आप दो महीने अनएम्प्लॉयड रह जाते हैं तो बाकी बचा हुआ पच्चीस परसेंट भी आप उसमें से निकाल सकते हैं। मतलब कि अगर आप जॉब नहीं कर रहे हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड होना चाहते हैं और आपका पहले EPF में कुछ पैसा था तो आपको टोटल पैसा निकालने के लिए दो महीने तक का वेट करना, दो महीने तक का वेट करना पड़ेगा। उसके बाद बात करते हैं दूसरी कंडीशन जो है, अगर आप दूसरी जगह जॉब कर रहे हैं, मतलब इंडिया से बाहर सेटल हो रहे हैं या इंडिया से बाहर जॉब करना चाहते हैं, तो उस केस में सर्कमस्टेंसेस में आपको इमीडिएटली सारा पैसा निकालने का ऑप्शन अवेलेबल रहता है, लेकिन उसमें आपको वहाँ के जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो प्रोवाइड करने पड़ते हैं। आपकी जो भी जॉब वहाँ लगी है या आप सेटल होना चाहते हैं तो आपका वहाँ का जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको इसमें प्रोवाइड करने पड़ेंगे। तीसरी कंडीशंस विड्रॉल जो आप निकाल सकते हैं उसकी है कि अगर कोई फीमेल एम्प्लॉय है और वो मैरिज की वजह से अपनी जॉब छोड़ रही है तो उस केस में भी उसको टोटल जो भी है EPF में उसका कंट्रीब्यूशन वो टोटल एक साथ वो एक ही बार में निकाल सकती है। इसके लिए भी उसको अपना मैरिज सर्टिफिकेट और अदर डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करने पड़ते हैं। तो ये कुछ विड्रॉल्स के सर्कमस्टेंसेस हैं। उसके बाद हम बात करते हैं पार्शियल विड्रॉल्स की। तो क्या EPF में से पार्शियली कुछ पैसा विड्रॉ किया जा सकता है, इन चीज़ों के बारे में हम देखेंगे। तो सबसे पहली कंडीशन ये है कि अगर आपने सेवन ईयर्स सर्विस में कंप्लीट कर लिए हैं तो आप पैसा निकाल सकते हैं, और वो भी पैसा मैक्सिमम पचास परसेंट हो सकता है up to three times in a life. मतलब आप जब तक जॉब कर रहे हैं तब तक मैक्सिमम तीन बार ही पैसा निकाल सकते हैं, और मैक्सिमम जितना भी EPF में आपका कंट्रीब्यूशन है उसका पचास परसेंट। कंडीशन ये है कि आपने सात साल सर्विस कर ली हो, कंप्लीट कर ली हो। फिर हम देखते हैं इस, इस कंडीशन को फुलफिल करने के बाद में आप किन चीज़ों के लिए पैसा निकाल सकते हैं पार्शियली। तो पहला है अपने या अपने सिबलिंग्स या बच्चों की शादी या एजुकेशन के लिए आप पैसा निकाल सकते हैं। दूसरी कंडीशन है कि अगर आपने कोई घर ले रखा है और उसका लोन आप पे कर रहे हैं तो उसके लिए भी आप पैसा निकाल सकते हैं, लेकिन इसमें कंडीशन थोड़ी सी मॉडिफाइड हो जाती है, आपको मिनिमम टेन ईयर्स की सर्विस होनी चाहिए तो ही आप पैसा निकाल सकते हैं। तीसरी कंडीशन है कि अगर आप अपना जो घर है उसमें कोई अल्ट्रेशन करवाना चाहते हैं, कोई रिपेयर करना, करवाना चाहते हैं तो भी आप उसके लिए पैसा निकाल सकते हैं। लेकिन अल्ट्रेशन अगर आप करवाना चाहते हैं अपने घर में तो मिनिमम आपकी फाइव ईयर्स की सर्विस होनी चाहिए, और अगर आप रिपेयर करवाना चाहते हैं तो मिनिमम टेन ईयर्स की सर्विस होनी चाहिए। चौथी कंडीशन है जिसके लिए आप पार्शियली पैसा निकाल सकते हैं, that is emergency medical expense. आपके, आपके स्पाउस के, बच्चों के या डिपेंडेंट पेरेंट्स अगर आपके हैं तो उनके जो भी मेडिकल एक्सपेंसेस हैं इमरजेंसी, उसके लिए आप पैसा निकाल सकते हैं।
उसके बाद बात करते हैं हम Tax issues की। तो क्या Tax issues हैं? पाँच साल की सर्विस का इसमें क्राइटेरिया देखा जाता है। अगर एक पर्सन है जिसने पाँच साल के अंदर अपनी जॉब चेंज की है, लेकिन अपना जो EPF account है उसने अगर न्यू एम्प्लॉयर में ट्रांसफ़र कर दिया है तो it is known as the continuous service. वो कंटिन्यूस सर्विस ही कहलाएगी एज पर कि आपने एक ही कंपनी में पाँच साल सर्विस की है उसी तरह से। तो अगर आपने पाँच साल मिनिमम कंटिन्यूस सर्विस कर रखी है, कंप्लीट कर रखी है, तो अगर आप EPF में से विड्रॉ करते हैं तो कोई टैक्स नहीं लगता है। लेकिन अगर आप पाँच साल से पहले अपने पीएफ में से विड्रॉ करते हैं कोई चीज़ पाँच साल सर्विस किए बिना, तो उसमें टैक्स के इश्यूज होते हैं। वो क्या क्या इश्यूज होते हैं कि जो भी एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है उस पर जो भी इंटरेस्ट अर्न होगा वो जिस साल में आप पैसा निकालेंगे उस साल पे टैक्सेबल होगा, पहली बात। दूसरी बात, जो भी आपने एटीसी में डिडक्शन क्लेम किया है, जो भी आप अपना कंट्रीब्यूशन जो आप प्रोवाइड करते हैं EPF में, उसमें आप एटीसी का बेनिफिट ले सकते हैं। तो अगर आपने ऐसा ले रखा है तो वो आपके इनकम में ऐड हो जाएगा जिस साल में आप उसमें से विड्रॉ करेंगे। साथ ही साथ जो भी इंटरेस्ट आपके ओन कंट्रीब्यूशन पे आपको रिसीव हुआ होगा उस पर भी आपको टैक्स लगेगा। तो ये कई चीज़ें हैं जो अगर आप पाँच साल से पहले, पाँच साल सर्विस में आने के पहले अगर आप पैसा निकालते हैं तो कुछ Tax issues आ सकते हैं। अब मैं ये बताना चाहता हूँ कि इस EPF को आप ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं। जब भी आप EPF, EPFO के साथ रजिस्टर्ड होते हैं तो आपको 12 डिजिट का एक universal account number रिसीव होता है, that is known as the uan number, जो आपके पीएफ अकाउंट से लिंक होता है, आपके चाहे जितने पीएफ अकाउंट हो। तो उस uan number के थ्रू आप अपना EPF का अकाउंट का बैलेंस चेक कर सकते हैं। इसके लिए आप EPF ई सेवा मेंबर पोर्टल पे भी जा सकते हैं या उमंग मोबाइल ऐप के थ्रू भी चीज़ें चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ आजकल एसएमएस या मिस कॉल से भी आप अपने EPF का बैलेंस चेक कर सकते हैं। आखिरी में हम देखते हैं कुछ एडवांटेजेस। तो ये EPF आपको किस तरह के एडवांटेज देता है। सबसे पहला, EPF जो है ये टैक्स फ्री इन्वेस्टमेंट कहलाता है। सैलरीड क्लास के लिए एग्जेम्प्ट, एग्जेम्प्ट, एग्जेम्प्ट स्टेटस कहलाता है इसमें। मतलब कि आप जो भी पैसा आप इन्वेस्ट कर रहे हैं that is also tax exempt, उसमें जो भी इंटरेस्ट आपको रिसीव हो रहा है that is also tax exempt, और जो पैसा आप उसमें से विड्रॉ करेंगे that is also exempted from tax. दूसरी बात, जो भी आपका ओन कंट्रीब्यूशन है जो आप EPF में ऐड कर रहे हैं, कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, उसके लिए आप एटीसी में बेनिफिट ले सकते हैं डेढ़ लाख रुपए तक का। तीसरी बात यह है कि जो भी इंटरेस्ट आपको टोटल इन्वेस्टमेंट में रिसीव होता है या Withdrawal जो आप करते हैं that is totally exempt as per the taxation. अगर उस पर कोई टैक्स नहीं लग रहा है, अगर आपने फाइव ईयर्स की सर्विस को कंप्लीट कर लिया है और फिर आप पैसा निकालते हैं तो कोई टैक्स नहीं लगेगा। चौथी चीज़, अगर आपने ये एडवांस या कुछ Partial Withdrawal किया हुआ है, उसी को एडवांस बोलते हैं, तो उसमें किसी भी तरह का इंटरेस्ट नहीं लगता है अगर आप उसको विड्रॉ करते हैं तो। साथ ही साथ जो आपने ये एडवांस लिया हुआ है इसको रीपे करने की भी ज़रूरत नहीं रहती है। मतलब आप अगर थ्री टाइम्स अपने लाइफ टाइम में निकाल सकते हैं पैसा, तो आपको ऐसा नहीं है कि उस पैसे को वापस रीपे करना है।
और लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, 8.5% का जो इंटरेस्ट रेट इसमें अभी मिल रहा है, तो इंटरेस्ट रेट फिक्स है, हर साल चेंज होता रहता है, लेकिन as compare to other instrument जैसे कि पीपीएफ हो गया, सुकन्या समृद्धि योजना, एनएससी या बैंक या पोस्ट ऑफिस एफडीज जो है, इसके कंपैरिजन में इसका रिटर्न अभी भी काफ़ी है। अगर मैं देखूं पीपीएफ का तो इसमें आप सिर्फ 7.1% इंटरेस्ट मिल रहा है, जो EPF के कंपैरिजन में काफ़ी कम है। तो ये कुछ चीज़ें हैं EPF के बारे में। मैं आशा करता हूं कि मेरा ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो please like it, share it and subscribe my channel nootan studies.